जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर आपके लिए बाबू गुलाब राय जी से संबंधित। तो वीडियो पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और self study classes app download करिए, यहाँ पर आपके लिए हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध है। ऑफर चल रहा है तो self study classes app download करना है। यहाँ पर 2020 टेस्ट सीरीज करवाई जाती है, हिन्दी साहित्य की फ्री टेस्ट सीरीज करवाई जाती है सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप में। प्ले स्टोर पर जाइए, self study classes app download करिए, इस टेस्ट सीरीज में भाग लीजिए और अपनी तैयारी को मजबूत बनाएं सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप के माध्यम से। बाबू गुलाब राय जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर इनसे संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि बाबू गुलाब राय का जन्म कब हुआ। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि बाबू गुलाब राय का जन्म कब हुआ, तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर बी, यानी कि 1888 ईस्वी में बाबू गुलाब राय जी का जन्म हुआ था। बाबू गुलाब राय जी का जन्म कहाँ पर हुआ था, तो इनका जन्म ये बताना है आपके लिए, इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका सही आंसर है कि इनका जन्म हुआ था इटावा, उत्तर प्रदेश। तो ये विकल्प नंबर डी यहाँ पर सही आंसर है। बाबू गुलाब राय मूल रूप से हैं, तो ये मूल रूप से क्या है ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तीन है और तीन का जो सही आंसर है वह क्या होगा राइट आंसर, तो क्वेश्चन नंबर तीन का बिल्कुल सही राइट आंसर है क्या सही आंसर ये है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, बी राइट आंसर है। आलोचक और निबंधकार बिल्कुल सही राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर। आलोचक और निबंधकार माने जाते हैं बाबू गुलाब राय मूल रूप से। क्वेश्चन नंबर चार क्या पूछा है, तो क्वेश्चन नंबर चार है बाबू गुलाब राय ने किस पत्र का संपादन किया। क्वेश्चन नंबर पांच है और क्वेश्चन नंबर पांच का राइट आंसर है इन्होंने जो पत्र का संपादन किया था वह कौन सा पत्र था, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है साहित्य संदेश, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। बाबू गुलाब राय की मनोविज्ञान से संबंधित निबंध रचना कौन सी है जो मनोविज्ञान से संबंधित है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और इसका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर क्वेश्चन नंबर अपना है पांच और मन की बात विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। किस आलोचक ने रसों का संबंध संगीत से जोड़ा है, तो वह आलोचक कौन है, आलोचक है कौन है वह आलोचक, तो वह आलोचक माने जाते हैं बाबू गुलाब राय, जिन्होंने रसों का संबंध संगीत से जोड़ा है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर सात क्या पूछा देख लेते हैं। बाबू गुलाब राय ने हिन्दी साहित्य का इतिहास किस नाम से लिखा है, ये क्वेश्चन बताना थोड़ी सा यहाँ पर ब्लर हो गए हैं ये क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर क्या होगा, तो क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर है, क्या है सही आंसर? तो विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, हिन्दी साहित्य का सुबोध इतिहास। हिन्दी साहित्य का सुबोध इतिहास, तो ये आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर आठ पूछा है, बाबू गुलाब राय की आत्मकथा कौन सी है? इनकी आत्मकथा बताना है तो कौन सी है बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर होगा मेरी असफलताएं, विकल्प नंबर आपका एक जो है सही आंसर होगा। फिर निराश के निबंध का रचनाकाल बताना है, क्या होगा इस निबंध का रचना काल बताइए, क्या होगा इस निबंध का रचना काल। क्वेश्चन नंबर अपना यहाँ पर है नौ और नौ का सही आंसर बताना है, क्या होगा राइट आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बिल्कुल सही आंसर बताया है कि विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है उन्नीस सौ अठारह ईस्वी। क्वेश्चन नंबर दस क्या पूछा है देख लेते हैं। मन की बातें नामक निबंध संग्रह कब प्रकाशित हुआ था? मन की बातें निबंध संग्रह ये प्रकाशित कब हुआ था? क्वेश्चन नंबर दस है और दस का सही आंसर है, क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो सी है वह सही आंसर है उन्नीस सौ चौवन ईस्वी। इनमें से कौन सी बाबू गुलाब राय की आलोचना नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे तो नहीं में बताइए कौन सी होगी, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, रस सिद्धांत इनकी आलोचना नहीं मानी जाती है, बिल्कुल सही। बाबू गुलाब राय का निधन कब हुआ ये बताना है, तो बाबू गुलाब राय का निधन आपके लिए बताना है, इनका निधन कब हुआ था, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी। बाबू गुलाब राय का जन्म कब हुआ था? अठारह सौ अठासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? इटावा, इटावा मध्य प्रदेश में, इटावा उत्तर प्रदेश में जन्म हुआ था इनका बाबू गुलाब राय का। और बाबू गुलाब राय मूल रूप से आलोचक और निबंधकार माने जाते हैं और इनका निधन कब हुआ तो उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में इनका निधन हुआ। तो इस प्रकार ये बाबू गुलाब राय जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Self study classes app download अवश्य करें, जहाँ पर आपके लिए हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स उपलब्ध है और हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज भी आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध है और यहाँ पर 2020 टेस्ट सीरीज फ्री करवाई जाती है। तो ये जो है आपके लिए 2020 टेस्ट सीरीज से अवश्य जुड़ें, ये फ्री है सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप में। तो आप self study classes play store से डाउनलोड करिए, अपनी तैयारी में लग जाइए। और आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।